नमस्ते चिबाई ये मेरा 2023 का सबसे पहला फेस्बुक लाइव है और मैं आप सबको सबसे पहले नया साल का 2023 का शुब कामना देला चाहता हूँ आपने बहुत मेसेजिज भेजा है मुझे मेरे हेल्थ के बारे मेरे स्वास्त के बारे पूछने के लिए कि आपका तबेद कैसा है पहले से काफी ठीक है और मैं आप सबको धन्यवाद हम बाई बोलना चाहता हूँ क्योंकि आपने घर में मेरे लिए प्राथना किया पूजा किया प्रेयर किया दुआ मांगा और आज थोड़ा सा हेल्थ ठीक हुआ है कमजोरी अभी भी है लेकिन मैं पूरा उम्मीद करता हूँ कि थोड़े दिन के बाद मैं फुली फिट होकर मैदान में जमीन में आकर आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर अपना मुव्मेंट को जारी रखूँगा आपने इतना प्यार दिया है मुझे मुझे खबर मिला कि गाओ गाओ से बुरे औरत लोग ने मा लोग ने मेरे लिए पूजा किया है प्रात्ना किया है आपने इतना प्यार दिया है मुझे बुबागरा को आपने इतना प्यार दिया है और बुबागरा भी आपको बोलना यह नया साल है 2023, आप एक बात समझ लीजी, आज जो भी मैं हूँ, जो भी मैं कर रहा हूँ, अपने लिए नहीं, आपके लिए कर रहा हूँ, जो गाउं में उमीद लगा कर बैठा है, कि इस बार हमारा बुबागरा हमको कुछ देगा, इस बार हमारा बुबागरा, हमारे तिप्रासा, हमारे दुप्रा के सब लोगों को, क्रिश्यन हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, इसाय हो, कोई भी हो, बुद्धिस्ट हो, हमें कुछ मिलेगा, हमारा भवेश्य, हमारा नेक्स जेनरेशन को कुछ मिलेगा, और मैं आपको बोलता हूँ, एक बात तो पक्का है कि मैं अपने लोगों को बहुत प्यार करता हूँ और अपने लोगों को कुछ दूँगा आज फेस्बुक लाइफ, 2013 मेरा सबसे पहला फेस्बुक लाइफ है और इस लाइफ में मैं आपको एक चीज ख्रेली एक मेरा मेसिज है आज के लिए आज से चार साल पहले मादब बारी में आठ जन्वरी को जब हमारे निहत्ते, अनाम, स्टूडेंस, सिरिजन्शिप अमिंडमेंट एक्ट के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे, उस समय हम सब ने देखा कि पुलीस ने निशाना देखकर हमारे तीप्रासा को बोली से मारा थे और ये बात बहुत क्लियर है कि उस दिन जब हमारे लोगों को जिनके हाथ में कुछ हतियार भी नहीं था उनको जब आपने निशाना देखकर हमारे लोगों को मारा उस दिन आज भी मेरे दिल के अंदर है ये जो जखम है वो आज भी हमारे अंदर है उसके बाद हमने सब ने देखा कि जब एम्बिलन्स में हमारे खायल लोगों को ले जाया जा रहा था अंबिलन्स को रोग कर हमारे लोगों को पीटा गया अंबिलन्स उसको रोग कर हमें लोगों को पीटा गया कि जब सुनु निगम का इस दिन कॉंसर्ट हुआ तो स्टेज कॉलाप्स वा बहुत दुख का बात है बहुत दुख का हाथसा है तो इमीजिटली हमारे मुख्य मंत्री जीबी होस्पिटल गए अच्छे अच्छा है गय आयलेस गय देखा जो घायल थे जब हमारे मादबारी में हमारे लोगों को भूली मारा गया एक मंत्री नहीं गया एक एमपी नहीं गया हमारे लोगों को देखने को लिए ये कहां सबका साथ सबका रुखा से अगर कोई मंत्री के एस्कॉर्ट या कॉन्वोय में कोई साधारन इंसान बीच में आ जाता है तो हमारे मंत्री लोग ये MP लोग ट्राफिक पॉंस्टिबल को सेस्पेंड करते हैं लेकिन पाँच आदमी को गोली मारा गया और एक ऑफिसर भी ट्रांसवर नहीं हो सेस्पेंड में है क्यूं है तुरुप्रा में दो कानूब एक हमारे लिए और एक सब के लिए क्यूं ये जो मादबारी का इंसिडिन्ट है ये हमें याद दिलाता है कि हम अपने ही राज्य में अपने ही जमीन में हमें अलग करकर हमें वन्चित करकर ये साशन्थ किया जाना है हम नहीं भूलेंगे हम नहीं भूलें और मैं अपने लोगों को थुप्रा के लोगों को एक बात बोनना चाहता है कि ये दो ये जो डिस्क्रिमनेशन होता है ये आम नागरिक नहीं करता है तुप्रा के सब लोग अच्छे हैं जो जनता है तुप्रा का जो आम नागरिक है बिंगॉली हो मनीपूरी हो तीप्रासा हो मुसल्मान हो क्रिश्चन हो बुद्धिस ऐसा बच्चे है प्रॉब्लम है कि हमारे नेता लोग समझते हैं कि वो हमारे जो आम जनता उनसे ज़्यादा बढ़े है लेकिन यह अब नहीं हम ब्लैक डे अब्जर्व करेंगे क्योंकि उस दिन एक मेसिज दिया गिया कि अगर आप प्रोटेस्ट करोगे जो आपका कॉंस्टिश्टिशनल राइट है सी एक प्रोटेस्ट करने के लिए हमें सम्वेधानिक अधिकार दिया गिया है हमने कोई गेर कानूनी प्रोटेस्ट नहीं किया था उस दिन जो स्टूडन्स ने गेर कानूनी प्रोटेस्ट नहीं किया था लेकिन उस दिन हमारे संग जो सुलुक किया गिया वो हमें मेसिज देने का एक तरीका था कि आप अगर जादा आवाज उठाएंगे तो आपको इ आपका आवाज नहीं चलेगा, ये देश में हम सब का आवाज चलना चाहिए, ये जो समयधान बाबा साहब अबेटकर ने बनाया है, लिखा है, उसमें क्लेली लिखा गया है कि ये देश सिर्फ एक व्यक्ति का नहीं है, ये सब का है, और आप हमारा आवाज को बंद करने की क कोशिश करेंगे, तो हम अपना आवाज और जोर से उठाएंगे, ये देश एक धरम का नहीं है, एक मजभब का नहीं है, ये देश सिर्फ एक जाती का नहीं है, ये देश हम सब का है, और ये देश एक सोच का नहीं है, ये देश हर सोच का है, ये देश को एक जीने नहीं बनाया ये देश में हर आइडियोलोजी को जीने का एक अधिकार है और आठ टारिक को हम लोग ब्लैक डे अब्जर्ब करेंगे इससे पहले भी मैंने ये जो राजभवन अभ्यान था हमारे मौथा के खिलाफ मैंने देखा दो तीन भाशन किसी ने कहा कि थांसा का मतलब क्या होता है जो थांसा का मतलब नहीं समझता है जो एकता का मतलब नहीं समझता है वो हिंदुस्तान का मतलब नहीं समझता है थांसा का मतलब एकता होता है थांसा का मतलब भायचारा होता है थांसा का मतलब यूनिटी होता है अगर आप ये थांसा का शब को समझ लेना चाहिए आपको, जो लोग बोलते ये थांसा क्या है उनको समझना चाहिए कि थांसा नहीं रहेगा तो देश नहीं रहेगा, थांसा नहीं रहेगा तो भाई भाई से लड़ेगा, थांसा नहीं रहेगा तो समाज तूटेगा, थांसा नहीं रहेग तो चाइना, अमेरिका, पाकिस्तान हमें तोडने की कोशिश करेबा । थनसा का मतलब, एक्ता होता है, एक्ता से ही देश आगे बढ़ता है, एक्ता साही दौफा आगे बढ़ता है। और आप जो लोग थांसा के बारे बोलते हैं ये थांसा क्या है, एक बार फिर से जाकर अपने स्कूल का किताब को खुल के पढ़िये, ये देश थांसा से बना, और ये जो हमारा तीपरासा है, वो थांसा को तोनने अब नहीं दे. किसी और ने बोला कि ये लास्ट फाइट क्या है, मैं आप से पूछना चाहता हूँ, नेता लोग नेक्स्ट इलेक्शन के बारे सोचते हैं, मैं नेक्स्ट इलेक्शन के बारे नहीं सोचता हूँ, मैं नेक्स्ट जेनरेशन के बारे सोचता हूँ, मैं अगला जेनरेशन के बा के बारे सोच रहा हूं और आप next election के बारे सोच रहे हैं हमेशा 5 साल के बाद election होगा पैसा फेका जाएगा और हमारे वोट को खरीदा जाएगा election खतम हमारा अवश्य भी खतम election खतम दिल्ली के नेता लोग वापस चले जाएंगे दिल्ली त्रिपुरा का क्या होगा हमारे घर म बिजली नहीं आएगा स्कूल में सिक्षा नहीं मिलेगा ठीक से हॉस्पिटल में दवाई नहीं मिलेगा डॉक्टर को काम करने के लिए मशीन नहीं मिलेगा नौकरी नहीं मिलेगा दिल्ली का नेता फिर से आएगा फिर से आपको प्रोमिस करेगा जो 75 साल से होते रहा है election खतम वापस दिल्ली और तुरुपरा जैसा था वैसे ही रहेगा अमारे तुरुपरा के लोग आप असली सवाल पूछो रस्ता क्यों नहीं बन रहा है नौकरी क्यों नहीं मिल रहा है आदमी आज भी क्यों गरीब है तुरुपरा में आज आसाम में लोगों के पास पैसा आ मागालैंड में आ गया, मीजोराम में आ गया, मेगाले में आ गया, लेकिन तुरुपड़ा का जो व्यक्ति है, जो नागरिक है, क्यों इतना गरीब है, क्यों इतना वंचित है, क्यों भी आज हमें रेगात में रास्ते में पत्थर तोड़कर हमें अपना घर चलाना पड़ता क्यूं? क्या रोक रहा है आपको? आपके पास तो बहुत पैसा है आपके पास तो करोड करोड पैसा है तो ये पैसा आप सिर्फ एलेक्शन के सामें क्यों अनौन्स करते हैं? इलेक्शन के एक मेहने पहले ही आपको क्यों नीन से आप उठकर बोलते हैं कि तुरुपरा को हम ये देंगे तुरुपरा को हम वो देंगे तुरुपरा को इतना करोर रुपया देंगे पात साल तक आप क्यों सोके बैठे थे इलेक्शन के पहले ही आप क्यों उड़ते हैं तुरुपडा के लोगों को क्यों बेकूव बनाते हैं ये आप एक साल पहले अनाउंस नहीं कर सकते थे ये आप छे मैने पहले अनाउंस नहीं कर सकते थे इलेक्शन के पहले मेरे तुरुपडा के प्यारे लोग ये आएंगे, फिर से वादा करेंगे, election खतम, वापस वही जो हमारा condition था, वही रहेगा आप लोग एक बात टै कर लो, system को change करना है कि नहीं, अगर system को change करना है, तो अपने उपर विश्वास करो ये system सर चुका है, हमारे तुरपड़ा के लोग बहुत अच्छे हैं, सब लोग सीधे हैं, सिंपल हैं, इमानदार हैं और हमें बेकू बनाया जाता है, हमारे लीडर लोग खराब हैं, हमारे लीडर कुछ सब नहीं, कुछ लोग स्वार्थी हो गए हैं, थोड़ा पैसा मिला, तो अपने आइडियोलजी को compromise करो, थोड़ा पैसा मिला, तो अपने सपोर्टर को, अपने लोगों को बेकू बना कर बेश दो, ये पैसा ना, पूरे जिंदगी आपके जेब में, आपके बैंक पे नहीं रहेगा, हमें अधिकार चाहिए, हमें राइश चाहिए, हमारा fight, हमारा survival और existence के लिए है, आज मंदिर और मस्जिद के बारे हम बात कर रहे हैं, हॉस्पिटल के बारे बात करना चाहिए आज हम धरम में बात कर रहे हैं कि इसका ये धरम है, इसका वो धरम है, स्कूल में टीचर नहीं है, बच्चे को सिक्षा मिलना चाहिए, वो बात नहीं करेंगे आज आज आप ने एक सवाल, मेरे एक मंत्री ने हमारे MDC के बारे पूछा, कि इसका बाप क्या करता था, और य ये आज क्या कर रहा है, इतना पैसा कहां आया, इसका बाप क्या करता था, हमारे MDC के बारे आपने सवाल पूछा, उंगली उठाया, उमा शंकर का पिताजी किसान था, और वो आज MDC है, उसका बच्चा कल तुरुपरा का DIG बनेगा, वो उसका अधिकार है, एक तीपरा सा DIG क्यों नहीं बन सकता है, क्या किसान का बेटा पूरा जिंदगी किसान खेत में काम करेगा, उसका बच्चा क्या स्कूल नहीं जाएगा, आप किसी के बैग्गराउंड में क्यों अटाक करते हो, आज अगर एक देश का प्राइम मिनिस्टर जो चाई बेशता था, देश का बच्चा तुरुपरा में चीफ मिनिस्टर क्यों नहीं बनेगा, तुरुपरा में DG क्यों नहीं बनेगा, हाई कॉट में जज क्यों नहीं बनेगा, ये सिर्फ हम क्या पूरी जिंदगी जहां में थे वहीं में रहेंगे, अपना आउकाद, अपना बैक ग्राउंड, अपन मैं आपको क्लिरी बोल रहा हूँ ये एलेक्शन मैं कंप्रमाइज नहीं होगा हम कंप्रमाइज नहीं करेंगे ये मेरा लास्ट फाइट है आपको मज़ा कोड़ाना है कि क्या है लास्ट फाइट ये मेरा लास्ट फाइट नेक्स जेनरेशन के लिए है ये मेरा लास्ट फाइ नहूं आपके लिए क्या है ये Fight? पद, आपके लिए क्या है ये Fight? पोस्ट, आपके लिए क्या है ये Fight? और एक Election, पावर, ये पावर ना permanent नहीं, राइट्स पर्मिनेंट है, मैं अपने लोगों को अधिकार देना चाहता हूं, आप अपने पाटी को पावर में लाना चाहते पार्टी से बड़ा लोग होता है पार्टी से बड़ा हमारा नागरिक होता है पीपल आ बिगर देन दे पार्टी पुईला जाती पुईला देश उलोग पार्टी देश अपने पार्टी से बड़ा है मैं अपने देश से प्यार करता हूँ, मैं अपने राज्य से प्यार करता हूँ, मैं अपने पार्टी को बाद में प्यार करता हूँ, ये सोच रखना चाहता हूँ ये 2023 का election मैं positively fight करना चाहता हूँ, मैं नफरत से नहीं fight करना चाहता हूँ मैं प्यार बाटना चाहता हूँ और यहां में बहुत पार्टीज भी है IPFT भी है NC दे बर्मा अपने ही रहे भगवान उसके आत्मा को शांती दे लेकिन मैं IPFT से फिर से दर्ख्वास करना चाहता हूँ कुछ नहीं मिलेगा आपका डिमांड और हमारा डिमांड भी एक ही एक हो जाईए मुझे नाम में कुछ परवा नहीं है एक होकर एक सिंबल में एक पार्टी होकर एक आवाज में पब्लिक को थांसा देखना है पब्लिक को कुछ नहीं देख चाहिए पब्लिक को थांसा देखना है एक पार्टी होकर एक आवाज में एक सिंबल होकर चलिय फाइट करते हैं मैं रेडी हूँ पब्लिक को जो चाहिए हमारे लोगों को गरीब जनता को यही चाहिए गरीब जनता आशा कर रहा है और अगर हम अपने स्वार्थ के लिए हम अपने स्वार्थ के लिए अगर हमने जनता का दिल तोड़ाना तो भगवान भी कभी हमें माफ नहीं करेगा ये एक राइट चांस से हमें एक होने के लिए और मैं आप सब को अपील करता हूँ IPFT को अपील करता हूँ नाम में क्या लिखा नाम जो भी होगा आप decide कीज़े सिंबल एक होना चाहिए तीप्राशा को एक होना चाहिए मुसल्मान को एक होना चाहिए हिंदू-Bangali को एक होना चाहिए Manipuri-Adiwasi को एक होना चाहिए और एक होकर हमें एक आवास में इस बार फाइट करना जा 2023 should be a great year for everyone I wish you all the best I want you to be positive नफरत मत बाटो, प्यार बाटो नफरत से किसी को कुछ नहीं मिलता प्यार बाटने से ठंसा करने से एकता होता आज जब मादब बारी में हमारे आज से चार साल पहले जब गोली मारा गया, वो T.S.F. को गोली नहीं मारा गया वो नेशो को गोली नहीं मारा गया वो मौथा को गोली नहीं मारा गया वो C.P.M. B.J.P. कॉंग्रिस को गोली नहीं मारा गया जिस दिन गोली लगा था न मादब बारी में वो गोली की प्रासा को मारागे एक होईए उठिये प्यार बाटिये और शांती रखिये वाइलेंस नहीं होना चाहिए हम शांती से अपना बात रखेंगे और शांती से आधी दो यह मेरा मेसेज है I love all of you all Please be united and don't spread hate और एक होईए I love all of you बलाए बलाए नहांबाई धन्यवाद खुलूंका God bless all of you all Long live तीप्रामथा Long live तीप्रासाटपा Long live तृपुरा Long live थांसा एक्ता Long live इंडिया